हेलो गैस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गैस की सैमसंग M0 फोन को आप लोग कैसे रीबूट कर सकते हो तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो without power button अपने phone को reboot करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने phone के settings में जाना है settings में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे scroll down कर लेना है नीचे आप लोगों को एक option देखने को मिलेगा गाई एस एसिस्टेंट menu का जो हमारे phone में off होगा तो आप लोगों को इस button को जो यहाँ पर से on करना है क्लिक करते ही नीचे देख सकते allow का option आई है तो allow का option पर click कर देंगे और click करते हैं आप लोगों देख सकते हमारे phone में यह对 option है वो on हो गया है और यह option on होते ही यहाँ पर देख सकते एक एसिस्टेंट मेनू यहाँ पर आ गया है गाई यहाँ पर एक फ्लोटिंग बटन देख सकते हैं इसको आप लोग कहीं भी लेजा कर रख सकते हो ठीक गया है तो इसको बोलते हैं एसिस्टेंट मेनू तो हम इस एसिस्टेंट मेनू में क्लिक करेंगे क्लिक करते ही यहाँ पर आप लोगों को एक power off menu देखने को मिलेगा तो इस power off menu के option पे click कर दीजे click करते ही यहाँ पर से देख सकते reboot का option आगया यहाँ पर से आप लोग अपने phone को reboot कर सकते हो तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Samsung M04 phone को reboot कर सकते होगा इस without power बटन पे क्लिक किए तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो अगर वीडियो पसन आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर से कर लिजिए मिलते हैं कर लेक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई